और सबसे बढ़िया इनके भूपू आइसे बजाते हैं लोगों पता चल जाता है कि आइस्क्रीम वाले भईया आगे बचपन वाली आइस्क्रीम हमारे गाउं में आज बेचने आए भईया यह लेया है खा रहे हैं मिल्क फ्लेवर है बहुत गजब की है चोको बार भी खतम हो तो यह हमारे बहादूर चाचा है और गोलु भाई तीन आइस्क्रीम ली है कितना हो गया 15 रुपया दोस्तों आप सब ने बचपन में आइस्क्रीम तो खाई होगी और गाउं में जो भूपू बजा करके आइस्क्रीम बेचने आते हैं उसका मजा ही कुछ और है हाला कि है तो सर में पगड़ी बांद करके आइस्क्रीम बेच रहे हैं क्या नाम है भाई साब दुर्गा सोनी कौन कौन सी आइस्क्रीम है अच्छा कितने वाली है पांच वाली दस वाली बहादूर चाचा क्या कहना चाहोगे अब कम होई गए ना पहले बहुत आउत रहे और ललक यह देखो आज भाईया की जबर्दस सेल हो गई है आज बोल रहें इनका सारा माल खतम हो गया यह कौन सा है फ्लेवर अच्छा यह मिल्क फ्लेवर है और दूसरा फ्लेवर दिखाईएगा और यह है इनका आइस बॉक्स यह खुद खरीदना पड़ता है कंपनी वाला देता है अच्छा यह कहां पर बनती है लोकल में सागन में फैक्टरी इसकी चलो एक दिन फैक्टरी का भी वीडियो दिखाएंगे मित्रों कैसे बनती है क्या कीमत है चाचा इसकी पांच रुपे पांच रुपे की है सारी और उसमें जो डिब्बे में आत्वाली खतम है इसर्फ बच्चे ही मांगते है ठीक है बच्चों को सबसे ज्यादा कौन सी पसंद है चोको बार है या खतम हो गई यार जो हमारा खाने की चाह वोले सब खतम है पादूर चाचा कौन सा खाओगे खिला दो भाई यह देखो बढ़िया इनके भूपू आइसे बजाते हैं लोग पता चल जाता है कि आईस्क्रीम वह बहाएं आगे है अचा चाह ग्यहूं और नाच के बदले भी आईसक्रीम लेते हो अचा इसका क्या सिस्टम है देसे अदा किलो में मिल जाता तो दो मलाई जे दीन देते हैं अचा गेहूं क्या रेट लेते आप 20 रुपे फ्यस मिलता है अच अच्छा अलम नसे का सावान भी साथे साथ चल रहा है अब वीडी माची सो तो सब कोई पीता है अच्छा गजब भाई गजब तो मित्रों यह हैं बच्पन की यादें आज कल हम हैं अपने गाउं में आयोध्या में और यह हमको भीया मिल गए बहिया कुछ पानी वानी पिला हमें तो